नमस्कार 22 तारिक को जो है भगवान राम की पुनर स्थापना होने जा रही है 500 वर्ष बार यह अवसर आ रहा है बहुत ही महतुपूर्ण है 12 बच के 29 मिनिट से लेकर 12 बच के 30 मिनिट साड़े 30 मिनिट तक जो मुहुर्थ है वो विशेशुरूप से बहुत महतुपूर्ण मुहुर्थ है क्योंकि सूर्य जो है अपचय अवस्था में है और मंगल और गुरू आपस में राशी परिवर्तन कर रहे हैं मंगल जो है वो उर्जा, एनर्जी, सफलता, शक्ती, इत्यादी का स्वामी होता है और गुरू जो है वो सत्ता का राजपाठ का इत्यादी का जो है महतुपूर्ण ग्रहमाना गया है गुरू जो है और इस तरह से हम देखें तो ये बहुत ही महतुपूर्ण अवस्था में जो है भगवान राम फिर से विराजमान होने जा रहे हैं बहुत ही अच्छा दिन है वो और विशेश रूप से जोतीशीय संदर्बों में यदि मैं कहूं चोंकि मध्यानकाल में ही श्री रामचंद जी का सीता सहित उनके परिवार सहित आशिरवात पूरी की पूरी प्रजा पर बना रहेगा इस दिन क्या किया जाना चाहिए इस दिन विशेश रूप से मेरा निवेदन सभी से रहेगा कि सुंदर का पाट करें राम रक्षा स्त्रोत्र का पाट करें और विशेश रूप से रामचंदर जी से सम्मंदित जो भी भजन इत्यादी है उनका गुणगान करें एक और बात मैं कहना चाहूँगा कि गरीबों को भोजन कराएं बहुत ही महतोपूर्ण है क्योंकि प्रजा वाहक है श्री रामचंदर जी तो प्रजा को यदि भोजन मिलेगा तो रामचंदर ज हो गया केला हो गया पीले वस्त्र हो गया इत्यादी इन सब छीजों का दान करें इससे बहुत लाब होने की संभावना बढ़ेंगी रामचंदर जी के जो स्तृत्र हैं उनका ध्यान करें रामचंदर जी के भजनों की स्तुति करें राम राज जो मेरे पीछे है आप देख पा रहे हैं ऐसा ही राम राज राम की जी के राज तिलक का जो फोटो है उसको लगा कर उसके पूजा अर्चना करें इत्यादी करने से सभी को निश्चित रूप से लाब होगा और जीवन में उन्नती का मार्ग प्रशस्त होगा तो इस तरह से पूजा पाठ दान इत्यादी करके राम चंदर जी की प्रसनता का पर्याय बन कर हम जीवन में अपनी उन्नती का द्वार खोल सकते हैं मिश्चित रूप से बाविस तारिक को ये सब किया जाना चाहिए नमस्कार